सस्क्राइब कीजिए हमारे चैनल को तथा बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट और नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों हमारी यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों कहा जाता है जब कोई सचे मन से भगवान की पूझा करता है तो भगवान भी उसकी भक्ती से खुश रहते हैं ऐसे में पूझा करते समय कई लोगों के साथ बहुत से हासे होते हैं या यूँ कह लीजिए कि ये कुछ संकेत मिलते हैं ऐसे में फगवान कई बार पूजा करने वाले लोगों को कुछ संकेत देते हैं जिसका मतलब होता है कि उनके उपर फगवान का आशिरवाद बना हुआ है और पूजा करने वाले को हर काम में सभलता मिलने वाली है ऐसे में आज हम आपको उन संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं जो पूजा करते समय अगर आपको दिखें तो आप समझ लीजिए कि बहुत ही जल्द आपकी किसमत के सितारे चमकने वाले हैं यानि भगवान आपकी सबी कस्तों को हर के आपके जीवन में मंगल ही मंगल करन आये दोस्तों जानते हैं कि वे कौन से ऐसे संकेत हैं जो पूजा करते समय अगर मिले तो शुब होता है दोस्तों अगर आप पूजा करते समय इन संकेतों को देखते हैं तो आप हमें कुमेंट करके बता सकते हैं आये दोस्तों जानते हैं कि वे कौन से संकेत हैं दोस्तों कि आपकी किस्मत चमकने वाली है इसी के साथ यदि पूजा करते समय आपके दर्वाजे पर अचानक कोई फिखारी आ जाए तो इसका मतलब यह समझे कि आपके दर्वाजे पर शाक्षात फगवान पथा रहे हैं और आप अपनी समर्था के अनुसार उस व्यक्ति को दान देकर परसंद करें दोस्तों अगर आप पूजा अर्चना करते हैं तो उस समय आप दिये का परियोग कर रहे हैं तो अचानक उस दिये की लोतेज हो जाए तो इसका तात्प्रेभी यह है कि आपके समक्ष भगवान पथार चुके हैं जी हाँ अगर आप अगरवत्ति या थूप से पूजा कर रहे हो तो उसके थूएं से किसी भगवान या ओम का निशान बनता है तो यह आपके लिए बेहद ही शुब है दोस्तो मानिताओं के अंसार पूजा करते समय यदि आप भगवान की पूजा माला से कर रहे हैं और अगर वैफूल आपकी तरफ आकर गिरता है तो इसका तात्प्रेभी यह है कि आपको भगवान की तरफ से आशिरवाद मिला है और आपकी किसमत बहुत ही जल्द बदलने वाली है दोस्तो यह है वैश शुब संकेत जो पूजा करते समय अगर आपको मिलें तो आप समझ लीजी कि आपकी पूजा सफल है और भगवान आपकी किसमत बहुत ही जल्द बदलने वाले है दोस्तो हम आशा करते हैं कि आपको अमारे द्वारा देगी जानकारी अच्छी लगी होगी दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें नमस्कार दोस्तो